देखें ग्रामी न्यूज यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं लालू प्रसाद यादव को छे हफते की अंतरिम जमानत पर रहा कर दिया गया है घर में बड़े बेटे की शादी के चलते लालू प्रसाद यादव को मिली जमानत से परिवार की खुशी दो गुनी हो गई है आपको बता दें कि लालू प्रसाद यादव के बेटे तेज प्रताप यादव शादी के बंधन में बंधने इचा रहे हैं जिसकी वजह से लालू प्रसाद यादव को गुरुवार को तीन दिन की पैरॉल मिल चुकी है। और लालू प्रसाद यादव को छे हफ़ते की अंतरिम जमानत मिल गई है। ये जमानत उनको मेडिकल ड्राउन पर मिली है। लालू प्रसाद यादव को ये जमानत राची हाई कोट से मिली है आपको बता दें कि चारा घोटाले के कई मामलों में लालू को दोशी करार दिया गया था जिसके अंतरगत उन्हें जेल की हवा खानी पड़ रही है और इसके बाद हाल ही में तेज प्रताप और एशुरिया की पटना के एक होटल में सगाई हुई थी सगाई में लालू यादव शामल नहीं हो पाए थे लेकिन शादी समहरों में शामल होने के लिए पैरॉल पर रहा लालू प्रसाद यादव जब राची से पटना अपने घर पहुँचे तो परिवार के खुशी थामे नहीं थम रही थी लालू के गाड़ी घर के कैमपस में दाखिल होते ही वहाँ भगदर मच गई इतना ही नहीं वहाँ मौझूद कारेकरता एक दूसरे के उपर गिरने लगे लालू प्रसाद यादव के आने से पहले ही उनके नातिन नाती नानजी जिन्दाबात के नारे लगाने लगे लालू का पूरा परिवार समेथ तमाम रिष्टिदार भी घर पर बे सबरी से उनका इंतजार कर रहे थे गौर तलब है कि शादी समाहरों के लिए लालू को मिली इस छूट से उनके परिवार में तो खुशी का महल है ही लेकिन इसके साथ ही पार्टी के कारेकरताओं ने भी खुशियों की होली खेली है